नमस्कार, RK dangi चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे, जैसा कि आप मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं, cpct के जो फॉर्म है वो उसकी लिंक चालू हो गई है, रजिस्ट्रेशन चालू हो गए हैं। कौन से वाले फेस के रजिस्ट्रेशन चालू हुए हैं ये इस वीडियो में हम बताएंगे। आप कब से कब तक अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, फॉर्म फिल कर सकते हैं और एग्ज़ाम कब होगी वो हम इस वीडियो में बात करेंगे। ये वाला जो एग्ज़ाम है सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो ग्रुप फोर की वैकेंसी आने वाली है और जो दूसरी वैकेंसीज भी जो जिनमें कि cpct मांगा जाता है, तो ये ज़रूर कर लें, क्योंकि इसके बाद जो आपकी वैकेंसी फरवरी मार्च में आने वाली है, जो मार्च वाला होगा वो काफ़ी लेट हो जाएगा। और आप ये वाला फॉर्म ज़रूर भरें। वीडियो चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दें। देखिएगा मोबाइल स्क्रीन पर आप देखिए, एप्लीकेशन की स्टार्ट डेट सत्रह नवंबर से चालू हो गए हैं और कब तक आप फॉर्म भर सकते हैं, सात दिसंबर तक। और आप देखिए ना, यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो डेट दी हुई है, यहाँ देखिए आप, मतलब एप्लीकेशन की स्टार्ट डेट आज से आप फॉर्म भर, आज का फॉर्म भरना आज से स्टार्ट हो गया और कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, सात दिसंबर तक। और ये एग्ज़ाम कब होगी, ये वाली cpct की छब्बीस दिसंबर और सत्ताईस दिसंबर को, ठीक है। पिछले वाला स्कोर कार्ड भी अवेलेबल है, तो ये डेट आप विशेष ध्यान रखें। और मैं आपको थोड़ा सा बता दूं रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि आप कितनी बार भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। जब आपका स्कोर कार्ड, जो भी अच्छा स्कोर कार्ड रहे, जिसमें आपका टाइपिंग स्पीड वगैरह अच्छी रहे, वो वाला आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपके लिए कोई बाध्यता नहीं है कि पहले आप क्वालिफाई हैं तो आप नहीं दे पाएंगे, आप हर बार दे सकते हैं एग्ज़ाम। नंबर ऑफ अटैम्प्ट का ऐसा कुछ भी नहीं है, आप पास कर चुके हैं तब भी दे सकते हैं, फेल हो गए तब भी दे सकते हैं दूसरा इस बार, ठीक है। दूसरा जो मैं इसकी स्कोर कार्ड की वैलिडिटी की बात करता हूँ कि मध्य प्रदेश में जो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड एग्जाम लेता है उसमें कंप्यूटर पोर्शन में पास होना चाहिए और हिंदी पोर्शन में पास होना चाहिए। मतलब 99% पोस्ट में यही मांगते हैं। जो असिस्टेंट ग्रेड थ्री या एलडीसी की जो पद आता है उसमें आप कंप्यूटर प्लस हिंदी टाइपिंग वाला जो है स्कोर कार्ड होना चाहिए वैलिड, आप क्वालिफाई होना चाहिए, आप फॉर्म भर सकते हैं। देखिएगा पिछला वीडियो भी हमने बनाया था, अभी देखा हाई कोर्ट की नौ सौ दस वैकेंसी आई है, लेकिन अब वो लोग जो पिछला जो अक्टूबर वाला था वो क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, तो वो एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। क्यों नहीं दे पाएंगे? क्योंकि उन्होंने बोला है फॉर्म भरने की डेट तक आपके पास सारी चीज़ों के सर्टिफिकेट होना चाहिए, रिजल्ट होना चाहिए, आप पास होना चाहिए। तो ये वाला कोर्ट में तो आप नहीं कर पाएंगे, लेकिन अब मैं बता दूं रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है। जैसे आप M P C P C T डालेंगे ये पेज खुल जाएगा, इसमें आप देखिएगा एग्जिस्टिंग यूजर, मतलब पहले से आपका रजिस्ट्रेशन है तो फिर आप एग्जिस्टिंग यूजर पे क्लिक करेंगे, नहीं तो आप पहली बार ये अप्लाई कर रहे हैं cpct के लिए, रजिस्टर नाउ पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे, सिंपल सा फॉर्म है, खुद आप मोबाइल से भर सकते हैं।
इसको देखिए आप, पर्सनल डिटेल है, आप अपना पूरा नाम भरेंगे, टेंथ की मार्कशीट के अनुसार ही भरें सारी चीज़ें। अदर डिटेल है आपकी, डेट ऑफ बर्थ वगैरह, ये सारी चीज़ें हैं। ओटीपी वगैरह जनरेट होगा, ये आप खुद भर के देख लेना अपना, और आधार कार्ड से आप अपनी डिटेल फैच कर लेना। ये आप सही भरें अपना नाम वगैरह, क्योंकि जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह में नाम वगैरह में मिसमैच नहीं होना चाहिए। यहाँ से आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और फिर आप तैयारी करें। इसके अलावा भी आपका कोई और डाउट है तो ज़रूर हमसे कमेंट्स करके पूछें, हम वो डाउट भी आपका बताएंगे। और कंप्यूटर पोर्शन में किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, पुराने क्वेश्चन पेपर्स से आपको क्या-क्या हेल्प मिल सकती है, कहाँ से आप तैयारी करें, कैसे तैयारी करें, इस पर भी हम चैनल पर वीडियो लेके आते रहते हैं समय-समय पर। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, एक बार फिर से रिक्वेस्ट है। और इस वीडियो को दोस्तों सभी तक पहुंचाएं, आप जितने भी आपके ग्रुप हैं, फेसबुक, व्हाट्सअप, जो भी आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, सभी पर आप शेयर करें, जिससे सभी को ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए और वो CPCT ये वाला ज़रूर पास कर लें, फॉर्म भर लें। ये एक और चीज़ बता दूं, अगर आपने ट्वेल्थ पास हैं और आपको ट्वेल्थ पास के साथ आप CPCT का फॉर्म भर सकते हैं। कंप्यूटर डिप्लोमा मांगते हैं, लेकिन कंप्यूटर डिप्लोमा के बाद ही CPCT पास होना चाहिए, ऐसा कोई नियम नहीं है। आप पहले CPCT भी पास कर सकते हैं। जैसे कि पटवारी की जो वैकेंसी आती है उसमें CPCT ही अकेला मांगते हैं, कंप्यूटर का डिप्लोमा नहीं मांगते हैं। तो CPCT का एग्ज़ाम देने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको बारहवीं पास होना ज़रूरी है, बस। इसके बाद आप दे सकते हैं CPCT का एग्ज़ाम और आप पास कर सकते हैं। उसके बाद आप कंप्यूटर डिप्लोमा भी कर सकते हैं, ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और आप ज़रूर ये वाला दें, क्योंकि देखिएगा दोस्तों, पटवारी की जब वैकेंसी आएगी तो फिर CPCT का स्कोर कार्ड वैलिड ही मांगा जाएगा, तो आप ये वाला ज़रूर दे लें। हो सकता है इसमें आप नहीं कर पाएँ तो अगले वाले में तो आप कर ही जाएंगे। डेट का विशेष ध्यान रखें, सात दिसंबर लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, और एग्ज़ाम की डेट क्या है आप समझिए, छब्बीस और सत्ताईस दिसंबर, दो दिन एग्ज़ाम होगा, किसी भी एक दिन आपका एग्ज़ाम होगा। इसके अलावा अभी कोई अलग इन्फॉर्मेशन हम चैनल पर देते रहेंगे। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते वीडियो को शेयर जरूर कर दें।